सो गाइस, आज के वीडियो में हम बात करेंगे Audiotrack Speaker के बारे में, जो कि है बेस स्पीकर। और यहाँ पर हम बात करेंगे 18 इंच Bass Speaker का प्राइस, जो कि 1500 वाट का स्पीकर है, जो कि इसमें आपको पंच काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है इस स्पीकर में, और वाइब्रेशन भी आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाएगा। तो इस स्पीकर में स्पेशली अगर आप पंच के लिए यूज़ करना चाहते हैं, डुअल या फिर सिंगल के लिए, तो आप इस स्पीकर को यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो में हम बात करेंगे Audiotrack Speaker के बारे में, जिसका मॉडल नंबर जो है वो है आपका BN1875L, मतलब कि इसका मॉडल नंबर दिया गया है। साथ ही साथ हम बात करते हैं स्पीकर के बारे में Full Details, इसमें स्पेसिफिकेशन हमें क्या क्या देखने को मिल जाते हैं, प्राइस कितना हो सकता है स्पीकर का, ये सभी जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ इस video में। दो बेस के लिए, चार बेस के लिए हम कितने हज़ार वाट का एम्पलीफायर यूज़ करेंगे, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर Audiotrack का जो है इसका ब्रांड आपको हो जाता है, और साइज जो है वो 18 इंच का, जो कि 460 mm में आपको देखने को मिलता है। और मॉडल जो है स्पीकर का BN1875L, इसका मॉडल नंबर आपको देखने को मिल जाता है। बास्केट जो है इसमें एल्यूमिनियम का यूज़ किया गया है, जिसका ये फ्रेम आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर एल्यूमिनियम बास्केट यहाँ पर यूज़ किया गया है। पावर के बारे में बात करेंगे तो यहाँ पर 1500 वाट का आरएमएस पावर में स्पीकर आपको देखने को मिल जाता है। मेड इन इंडिया है, पहले मैं आपको बता देता हूँ। साथ ही साथ वॉइस कॉइल के बारे में बात करेंगे, वॉइस कॉइल का जो साइज होने वाला है इसमें 114 mm, मतलब कि ये अप्रॉक्स 4.5 इंच का वॉइस कॉइल होता है, मतलब साढ़े चार इंच का वॉइस कॉइल इसमें लगा होता है, जिसमें कि कॉइल मटेरियल इसमें है C C A W copper clad aluminium wire होता है इसका फुल। और यहाँ पर जो है इसका इम्पिडेंस बनने वाला है वो 8 ओम्स का स्पीकर यहाँ पर बनने वाला है। तो यहाँ पर 8 ओम्स का स्पीकर है और 1500 वाट का आपका बेस स्पीकर बन जाता है। तो चलिए अब हम बात करते हैं स्पीकर के बारे में, प्राइस कितना होगा, इसमें हम कितने वाट का एम्पलीफायर लगाएंगे और बहुत सारे चीज़ें। तो पहले स्पीकर का क्लोज लुक आप देख सकते हैं छोटे से वीडियो में। तो चलिए पहले आप इसका क्लोज लुक देख लीजिए। सो फ्रेंड, जैसा कि आपने यहाँ पर स्पीकर का कुछ यहाँ पर क्लोज शॉट देखा, तो चलिए अब हम बात करते हैं यहाँ पर इसके लिए एम्पलीफायर, जिसमें कि दो बेस जो है वो आपको अगर आप चलाते हैं सिंगल सिंगल बेस अगर आप यूज़ करना चाहते हैं तो आप इसमें टी बिन कैबिनेट या फिर कुछ बड़े कैबिनेट में हम यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप दो बेस के लिए यूज़ करना चाहते हैं तो यहाँ पर 5000 वाट का एम्पलीफायर कम से कम यूज़ करें। एग्जाम्पल के तौर पर मैं यहाँ पर लेना चाहूँगा एन एक्स ऑडियो का एम टी बारह जीरो एक या फिर बहुत सारे ब्रांड आपको देखने को मिल जाते हैं। मैं यहाँ पर वीडियो में कोई भी एक एम्पलीफायर लेना चाहूँगा तो यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पर पाँच हज़ार वाट का एम्पलीफायर हम ले लेते हैं। तो इसमें हम एक एक स्पीकर एक एक चैनल में चला सकते हैं। वहीं हम बात करेंगे चार बेस के ऊपर। चार बेस के लिए हम कितने वाट का एम्पलीफायर का यूज़ करेंगे, तो एम्पलीफायर जो वो रहेगा कम से कम 6000 वाट का एम्पलीफायर होना चाहिए, जिसमें कि हम यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं एन एक्स ऑडियो का एम टी अठारह जीरो एक या फिर सोलह जीरो एक भी हम इसमें चला सकते हैं इस स्पीकर को काफ़ी अच्छे से। तो अगर आपके पास बजट अच्छा है तो एम टी अठारह जीरो एक भी ले सकते हैं, या फिर अगर आप एम टी सोलह जीरो एक में भी चलाते हैं इस टाइप के स्पीकर साढ़े चार इंच वॉइस कॉइल में, तो यहाँ पर चार स्पीकर काफ़ी अच्छे से चला सकते हैं इस एम्पलीफायर में। तो कुछ इस प्रकार से यहाँ पर लोड कैलकुलेशन आपको कर लेना है। एम्पलीफायर का डिटेल्स भी मैंने आपको दे दिया है, दो बेस के लिए, चार बेस के लिए। और वहीं हम बात करते हैं Audiotrack का जो स्पीकर आपका होता है पंद्रह सौ वाट में, अट्ठारह इंच का स्पीकर साढ़े चार इंच वॉइस कॉइल में, इस स्पीकर का जो प्राइस पड़ने वाला है वो अप्रोक्सीमेटली साढ़े तेरह हज़ार के आसपास, तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये के आसपास इसका प्राइस होने वाला है। प्राइस कम ज़्यादा हो सकता है, चौदह हज़ार भी आपको पड़ सकता है मार्केट में, तो ये आप पता कर लीजिएगा। प्राइस अप्रोक्सीमेटली बताया है, हज़ार रुपये के आसपास कम ज़्यादा हो सकता है। अगर आपके पास ये स्पीकर है तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कैसा स्पीकर परफॉर्मेंस कर रहा है और आप कौन से एम्पलीफायर में यूज़ करते हैं और आपने कितना में लिया था, वो सारे चीज़ जो है आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें। तो चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही था। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। और चैनल में पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ऑल में सेट कर लें, क्योंकि आपको डीजे से रिलेटेड बहुत सारे वीडियो मिलते रहते हैं हमारे चैनल में। तो चलिए मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।